Options For Tomorrow आज के एनालिसिस के लिए तैयार है। हमारा nifty 50 का चार्ट लगा हुआ है फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे। जैसा कि आप जानते हैं डेली हम सिर्फ पाँच मिनट पे ही इसको एनालाइज करते हैं। इंट्राडे के लिए खासकर पाँच मिनट और पंद्रह मिनट प्रेफर किया जाता है और हम पाँच मिनट में चेक करते हैं। नीचे हमारे पास आरएसआई इंडिकेटर लगा हुआ है। आप इस इंडिकेटर को यहाँ पे इंडिकेटर्स में जाके आरएसआई इंडिकेटर सर्च करके आप इसको लगा सकते हैं। इसकी सेटिंग देख लेते हैं। अपर बैंड हमारा आरएसआई में सिक्सटी लगा हुआ है और लोअर बैंड हमारा फोर्टी लगा हुआ है। अब ये सिक्सटी और फोर्टी इसलिए लगाते हैं क्योंकि फोर्टी और सिक्सटी के बीच में अगर मार्केट मूव कर रही होती है तो उसे हम as a sideways market assume कर सकते हैं, और अगर सिक्सटी के ऊपर है तो उसे हम अप ट्रेंड एज्यूम कर सकते हैं, और फोर्टी के नीचे अगर है तो हम डाउन ट्रेंड एज्यूम कर सकते हैं। इसलिए हम फोर्टी सिक्सटी का इसमें बैंड लेकर चलते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि जितने भी हमारे Options Trading के कॉम्बो कोर्स जिन्होंने ज्वाइन किया है और उसको स्टडी किया है, उन्होंने आज भी बेहतरीन प्रॉफिट्स बुक किए हैं, काफी अच्छे प्रॉफिट्स हैं। उनके स्क्रीनशॉट्स मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पर शेयर की भी किए हैं। सबसे पहले जो आप यहां पे ब्लैक लाइंस देख पा रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो ये इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस के जो मार्केट में काम कर सकते थे आज के लिए। और जैसे कि seventeen four twenty, seventeen three fifty five, seventeen two ninety, इसी तरीके से bank nifty में भी कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, जैसे ब्लैक लाइन से हॉरिजॉन्टल लाइंस यहाँ पे मार्क्ड है। ये सारे लेवल्स मैं आपको डेली मार्केट ओपन होने से मतलब एक दिन पहले आपको प्रोवाइड करता हूं। तो आज के लिए मैंने आपको ये लेवल्स कल ही प्रोवाइड किए थे शाम को साढ़े नौ बजे के करीब नाइट में। और ये देखिए थर्टी फर्स्ट जैन के लिए आज के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स थे nifty के लिए भी और bank nifty के लिए। तो आप चाहें तो इनको टैली कर सकते हैं। ये सेम लेवल्स जो जितने लेवल्स के बीच में मार्केट ने मूव दिया है वो लेवल्स मैंने यहाँ पे ड्रॉ करके रखे हुए। तो अगर आप चाहते हैं कि ये लेवल्स आप तक भी पहुंचे तो आप सिंपल हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं जो कि फ्री है सबके लिए। इसमें ऑलरेडी forty five thousand plus members add है। चैनल को ज्वाइन करने से पहले इस चीज का ध्यान रखें कि आप चैनल सही ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे फ्रॉड्स भी बनकर आ रहे हैं जो नेम कॉपी करके चीजों को फ्रॉड कर रहे हैं। तो जेन्युइन चीज को ही ज्वाइन करें। कैसे चेक करेंगे कि यही हमारा Options For Tomorrow का चैनल है? आप उसका यूजर नेम जरूर चेक करें, Options For Tomorrow. कोई इसमें डॉट नहीं है, कोई अंडरस्कोर नहीं, कुछ भी नहीं है, सिर्फ सिंपल Options For Tomorrow और फोर्टी फाइव थाउजेंड प्लस मेंबर्स। यही हमारा एक एक ही चैनल है। और मैं ये भी बता दूं इसके अलावा हमारा कोई भी दूसरा चैनल नहीं है। तो कुछ भी अगर आप दिखता है तो वो सब फ्रॉड्स हैं, उनसे बचकर रहें। और हमारा कोई भी पेड व्हाट्सएप ग्रुप भी नहीं है, व्हाट्सएप पर हमारा कोई ग्रुप नहीं है, टेलीग्राम पे भी इसके अलावा कोई दूसरा चैनल नहीं है। तो इस चीज का ध्यान रखें कि ज्वाइन करने से पहले आप यूजर नेम जरूर चेक करें। तो अब चलते हैं सीधे अपने चार्ट पर। फिर मैं आपको कोर्स के बारे में भी बताऊंगा, जिन लोगों ने कोर्स की मदद से काफी अच्छे आज प्रॉफिट्स बुक किए हैं, कैसे किए हैं, कैसे उन्होंने लर्निंग की है। जो टू फोर नाइन नाइन का हमारा कॉम्बो कोर्स है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के सबसे लास्ट में, जो कि हमारी वेबसाइट पे ही होगा। तो options for tomorrow dot com, इस पर हम बात करेंगे, तो वीडियो में बने रहिए। सबसे पहले देखते हैं nifty का आज का मूवमेंट। तो जैसा कि जो लोग पुराने हैं, जो लोग हमेशा वीडियो देखते हैं, वो जानते हैं कि मैं हमेशा आपको पहली एक दो कैंडल में मना करता हूं ट्रेड करने के लिए, क्योंकि काफी वॉलेटाइल रहती है मार्केट।
और फिर डे क्लोजिंग के बाद Gap Up या गैप डाउन के अकॉर्डिंग लोग नई पोजीशंस बनाते हैं या अपनी पुरानी पोजीशंस को तुरंत एग्जिट करते हैं। कई सारी ट्रेड्स वॉलेटिलिटी के साथ होती हैं, इसलिए पहली एक दो कैंडल में इग्नोर करता हूं। तो अगर मैं यहाँ तीसरी कैंडल की बात करूं तो मार्केट ने यहां से एक सपोर्ट लेने की कोशिश की है हमारे लेवल से, जो मैंने आपको लेवल दिया था यहाँ पे 17290, यहां से मार्केट ने सपोर्ट लेने की कोशिश की है और एक छोटा सा ट्रेड हमारा यहां पे बन सकता था कॉल के साथ। देखिए मार्केट ने बिल्कुल जो रेजिस्टेंस लेवल मैंने आपको दिया था 17355, अब चाहे यहां से चेक कर सकते हैं तो 17290 और उसके ऊपर जो रेजिस्टेंस पॉसिबल हो सकता था वो था 17355 और उसी के हिसाब से 17355 पे ही मार्केट ने यहां से रेजिस्ट किया। तो यहां कॉल को एग्जिट करके एक पुट की ट्रेड बना सकते थे और पुट को अपने कहां तक ले जा सकते थे, नीचे के लेवल तक के लिए। आपको ऑलमोस्ट नीचे का लेवल फिर से हमारा 290 था, वहां पे मार्केट ने आपको एक यहां तक आपको टच कराया। तो इस पोजीशन को यहां एग्जिट करके दोबारा हम एक कॉल की पोजीशन बना सकते थे, जिसने आपको फिर से सेम वही लेवल, बिल्कुल लेवल पर मार्केट ने आपको रेजिस्ट करते हुए दिखा। तो इसी तरीके से सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स आपके लिए काम कर सकते हैं अच्छी तरीके से। तो चैनल को अगर आप ये ज्वाइन करेंगे टेलीग्राम तो आपको डेली ये लेवल्स मिलते रहेंगे। उसके बाद यहां से मार्केट ने देखिए फिर से एक फॉल दिया। अब यहां पर मार्केट ने इसका भी ब्रेक किया ब्रेक किया, लेकिन अगर जिसने भी कोर्स में स्टडी किया है तो वो इस पैटर्न का नाम तुरंत कमेंट करके बताएगा। मैं इसको N1 नाम दे रहा हूं, आप N1 लिखकर आगे डैश लगा के आप इस पैटर्न का नाम बता सकते हैं, जो आपको अप ट्रेंड बताता है। ये अप ट्रेंड बताता है तो ऑब्वियस सी बात है हम अपनी पुट की पोजीशन को जो यहां बनाई थी हम उसको एग्जिट करेंगे और यहां से अगली ग्रीन कैंडल ने जैसे लेवल को हमारे ब्रेक किया तो यहां से हमको एक सपोर्ट की भी मदद मिली और यहां से हमने कॉल की पोजीशन बनाई जिसका हमारा स्टॉप लॉस पिछली कैंडल का लोअर होने वाला है। स्टॉप लॉस पर एक और वीडियो मैं बनाने वाला हूं बहुत जल्द। कुछ लोग बोल रहे हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के बारे में वीडियो बनाइए, वो भी बहुत जल्द उसकी वीडियो आने वाली है। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना हो। बाकी बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस जो मैंने बनाई हैं उसके भी सबके लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। तो यहां से ब्रेकआउट के बाद आपने यहां से अगर एक कॉल की पोजीशन बनाई है तो उसने पहले आपको देखिए ये जो लेवल आपका यहां पे बार बार रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, ये लेवल यहां से ब्रेक हुआ और ऑलमोस्ट इस लेवल तक मार्केट ने पहुंचने की कोशिश की। मार्केट 10 पॉइंट पहले यहां से रेजिस्टेंस की तरह काम की है। कैसे चेक करेंगे हम, यहां से रिवर्स क्यों लेंगे जब मार्केट यहां नहीं पहुंची तो हम कैसे पता करेंगे? तो अगर आप इसको देखें तो बाकायदा इस तीन कैंडल ने एक हमें छोटा सा शूटिंग स्टार पैटर्न बनाकर दिखाया है। तो हम यहां पे अपनी पोजीशन को कॉल को एग्जिट कर सकते थे और उसके बाद मार्केट ने थोड़ा सा साइडवेज मूवमेंट दिया है। लेवल के बीच में देखिए मार्केट मूव कर रही है, तो लेवल के बीच में मूव कर रही है। अगर आपने पुरानी वीडियोस देखी है, मैंने आपको हमेशा बोला है कि अगर लेवल के बीच में मार्केट कोई भी मूव कर रही है हम तो ट्रेड को इग्नोर करेंगे, या फिर अगर मार्केट 40-60 के बीच में है तो भी हम अपनी ट्रेड को इग्नोर करेंगे। तो यहाँ पे मार्केट देखिए बिल्कुल यहाँ पर आप लेवल के बीच में मूव कर रही है तो यहाँ इग्नोर करेंगे, और यहाँ पर मार्केट जो है साइडवेज, ऑलमोस्ट साइडवेज थी तो यहाँ पे हम इग्नोर करने की कोशिश करेंगे। मार्केट ने अभी भी कोई भी बड़ा मूवमेंट नहीं दिया है जिसमें हम ट्रेड कर सकें। तो ये थी आज की कुछ मूवमेंट्स। काफ़ी मार्केट वैसे Gap Up भी थी और अच्छी पोजीशन में आज पॉजिटिव में भी रही है। अब बात कर लेते हैं कल इन लेवल्स के हिसाब से कैसे आप चीजों को एनालाइज कर सकते हैं। सिंपल, आप देखिए अभी मार्केट अगर आप यहाँ पे कहीं पे आए हैं तो सिंपल सी बात है, मार्केट लेवल्स के बीच में है तो एक साइडवेज मूवमेंट हम इसको कह सकते हैं और आरएसआई भी हमारा देखिए 40-60 के बीच में, तो हम यहाँ पे कोई भी ट्रेड लेने की कोशिश नहीं करेंगे अनटिल अनलेस हमारा ऊपर का लेवल या फिर नीचे का लेवल कोई ब्रेक हो जाए जिसकी सेकंड कैंडल हमें कंफर्मेशन दे और हमारा आरएसआई भी हमको सपोर्ट करे। अगर हम डाउन की बात करें तो अगर हमारा आरएसआई 45 के आसपास है और वो 40 की तरफ बढ़ रहा है तो फिर हमें एक अच्छा कंफर्मेशन मिल सकता है नीचे की तरफ मार्केट जाने का। तो ये हम फिर हम यहाँ पे पुट के साथ जा सकते हैं नीचे के लेवल तक अपना टारगेट बनाकर, और नीचे के लेवल पर जैसे ही मार्केट पहुंचे तो हम एग्जिट करें या ना करें इसका डिसीजन आप रिवर्सल पैटर्न के हिसाब से देख सकते हैं। अगर आपको कोई रिवर्सल पैटर्न दिख रहा है तो हम ऑब्वियस सी बात है अपनी पोजीशन को एग्जिट कर लेंगे और अपने प्रॉफिट को बुक कर लेंगे। अगर ऐसा कोई भी खतरा नहीं दिखता है कि हमको बड़ा ब्रेकडाउन मिलता है और अगली कैंडल भी हमको दिखती है तो हम अपनी पोजीशन को आराम से होल्ड कर सकते हैं। सेम चीज ऊपर के लिए भी रहेगी, अगर ऊपर मार्केट कहीं हमें ब्रेकआउट देती है किसी भी लेवल के हिसाब से तो और ये जो लेवल रहेगा ये अगर हमें दिख रहा है कि सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, कोई कैंडल इसको नीचे की तरफ ब्रेक नहीं कर पा रही ब्रेकआउट के बाद, तो फिर हम ऊपर के लेवल की बाइंग के लिए जा सकते हैं कॉल के साथ। और सेम ऊपर के जो रिवर्सल पैटर्न, जैसे कोर्स में भी आपने बहुत सारी चीजें पढ़ी हैं, जो आप अगर कोर्स ज्वाइन करेंगे तो आप उसमें पढ़ेंगे भी बहुत सारी चीजें, और वो हमें ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न अगर दिखता है तो हम अपनी पोजीशन को तुरंत एग्जिट कर सकते हैं यहाँ पर। तो इस तरीके से कल हम कुछ चीजों को एनालाइज कर सकते हैं, चीजों को देख सकते हैं। अब चलते हैं bank NIFTY, फिर उसके बाद हम देखेंगे कोर्स के बारे में। तो bank NIFTY की अगर मैं बात करूं तो bank NIFTY में हमें एक अच्छा Gap Up दिया था और यहां अगर मैं दो कैंडल को इग्नोर करूं तो तीसरी कैंडल ने देखिए यहां पे मार्केट से सपोर्ट लिया है, तो एक छोटा सा ट्रेड हमारा यहां पे कॉल का बनता था और बिल्कुल मैंने आपको लेवल दिया था 38,150 और मार्केट ने 38,140, मतलब 10 पॉइंट्स के। मैं वैसे भी पहले बोलता हूं कि अगर हम लेवल जो है मैं देता हूं वो कोई लक्ष्मण रेखा नहीं है, आप 5-10 पॉइंट का मार्जिन लेकर जरूर चलें। तो अगर मार्केट ने यहां से रिवर्स किया है तो आपको यहां पे तुरंत एग्जिट कर लेना था क्योंकि लेवल टच नहीं हुआ और मार्केट ने यहां से रिवर्स लिया, तो ये लेवल हमारा तुरंत रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। अगर आपने यहां से पुट की पोजीशन बनाई है उसके बाद देखिए इस लेवल पे कोई खतरा नहीं दिखा हमें, बाकायदा पूरा लेवल ब्रेक हो गया है और सेकंड कैंडल ने कंफर्मेशन, तो यहां तक हम आराम से होल्ड कर सकते थे। इस पोजीशन पर अगर हम बात करें तो एक ग्रीन कैंडल बनी है जो इतनी कोई हैवी ग्रीन कैंडल नहीं थी जो इसको सपोर्ट दे सके, लेकिन फिर भी लेवल के आपको अगर यहाँ पर रिवर्स दिख रहा है और हम बोल भी सकते हैं कि हाँ यहाँ से सपोर्ट ले सकती है, तो हम अपनी ट्रेड को यहीं पर तुरंत एग्जिट कर सकते थे। फिर अगली किसी भी कैंडल ने हमें ऐसा कोई भी लुकआउट नहीं दिया जो हमें ट्रेड लेने के लिए बोल सके, क्योंकि लेवल के बीच में था ये कैंडल भी और ये कैंडल भी और ये कैंडल भी। इस कैंडल ने लेवल को थोड़ा सा ब्रेक किया और अगली कैंडल ने नीचे से ओपनिंग दी, तो यहां से एक पुट की ट्रेड छोटी सी बनी जहां पे जो इस लेवल पे खत्म हो गई। ये लेवल था हमारा 37,660, बिल्कुल लेवल से मार्केट ने सपोर्ट लिया। आप चाहें तो यहां चेक कर सकते हैं 37,660 का जो लेवल था वो सपोर्ट की तरह काम कर सकता था अगर ऊपर से मार्केट नीचे आ रही तो मार्केट ऊपर से नीचे आ रही थी तो फिर ये हमारा लेवल हमको यहाँ पे अलर्ट होना था कि सेवन सिक्स सिक्सटी का, थर्टी सेवन सिक्सटी का हमारा लेवल जो है सपोर्ट की तरह काम कर सकता है और काम किया भी। अगर मैं आरएसआई में देखूं तो एक मुझे double top pattern, double bottom pattern दिख रहा है जो एक सपोर्ट अच्छा हमें बताता है और मार्केट को अप ट्रेंड में ले जा सकता है। तो यहां पे सपोर्ट लिया मार्केट ने और एक अच्छा अप ट्रेंड आपको दिखाया भी यहां तक। अब यहां आने के बाद अगर हम देखें तो आप सिंपल सी इस चीज को देखेंगे जो मैंने कोर्स में बहुत अच्छे तरीके से डिटेल में समझाई है, यहां पे मैं आपको ब्रीफ कर देता हूं। अगर मैं इस लेवल में बात करूं, इस पोजीशन में बात करूं मार्केट की, इन दो कैंडल की पोजीशन में मैं बात कर रहा हूं, तो यहां पे आप अगर देखेंगे तो मार्केट में जो प्राइस का लेवल है वो सेम है, लेकिन आरएसआई का लेवल डाउन हो रहा है। तो यही है, आरएसआई की मदद से हम ये जान सकते हैं कि मार्केट अब शायद ऊपर नहीं जाएगा क्योंकि आरएसआई हमारा डाउन हो गया है, प्राइस हमारा लेवल सेम है, सेम सेम कंडीशन पे। तो ये हमें एक डाउन ट्रेंड बता सक बता रहा था। तो यहां पे आप अपनी कॉल की पोजीशन को तुरंत एग्जिट कर सकते थे बिना यहां लेवल तक पहुंचने के वेट किए हुए, और आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते थे। तो उसके बाद देखिए बढ़िया सा एक डबल टॉप पैटर्न भी बना है जिसकी नेक लाइन यहां पर ब्रेक हुई, मार्केट ने 60 का आरएसआई भी तोड़ दिया, यहां से एक पुट की पोजीशन आराम से बनी और जिसने आपको एक अच्छा प्रॉफिट यहां पर दिया। मार्केट ने यहां से सपोर्ट लेने की कोशिश की है, थोड़ी सी साइडवेज हुई, तो जब साइडवेज मार्केट हो तो हम ट्रेड से निकल जाएं वो ज्यादा बढ़िया रहेगा। यहां से आप निकल गए, उसके बाद आप ट्रेड को इग्नोर ही करिए क्योंकि मार्केट एक साइडवेज मूवमेंट में है। तो ये कुछ ट्रेड्स थी आज की सिंपल, जो आप यही बात है कि इन चीज़ों को पढ़ने से क्या फ़ायदा होता है, जब आप पुरानी चीज़ों को ही पढ़ेंगे तभी वो चीज़ें फ्यूचर में आपको यूज़ आ सकती हैं। इसलिए हम हमेशा टेक्निकल एनालिसिस में पुराने चार्ट्स को पढ़ते हैं, पैटर्न्स को समझते हैं। और अब देख लेते हैं सेम चीज bank nifty में कल कैसे क्या कर सकते हैं। तो लेवल्स आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो ही जाएंगे, आज फिर मैं आपको नाइट में भी लेवल्स प्रोवाइड कर दूंगा कल के लिए। तो मार्केट अगर लेवल्स के बीच में कहीं भी मूव करेगी हम ट्रेड को इग्नोर करेंगे, पहला पॉइंट। अगर मार्केट साइडवेज कहीं आप ऐसी जगह घुस रहे हैं जहां पे मार्केट साइडवेज है, 40-60 आरएसआई के बीच में हम ट्रेड को इग्नोर करेंगे और हम बाकायदा वेट करेंगे लेवल्स के ब्रेक होने का। ऊपर का लेवल ब्रेक होगा सिंपल, तो फिर हम कॉल के लिए जा सकते हैं। एक कंफर्मेशन मिल जाए हमें नीचे के सपोर्ट के लिए, ऐसा ना हो कि यहां से हमें ब्रेकआउट मिले अगली कैंडल नीचे ब्रेकडाउन दे दे। तो अगर ये कैंडल हमें ब्रेकआउट दे रही तो हम कोशिश करें कि अगली कैंडल हमें इस लेवल से ऊपर ही क्लोज होती हुई दिखे, तो फिर हम कॉल के लिए जा सकते हैं। और सेम चीज नीचे के लिए भी रहेगी और हम ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न के हिसाब से मार्केट को रिवर्स अगर दिख रहा है हमें तो एग्जिट कर सकते हैं और अपनी प्रॉफिट्स को बुक कर सकते हैं। अब देखते हैं आज किन लोगों ने धमाल मचाया है, प्रॉफिट्स कितने बुक किए हैं। बाकी देखिए मैं आपको सुबह कितने पॉइंट से Gap Up या गैप डाउन होने वाला है वो भी आपको मार्केट खुलने से पहले बता देता हूं। Pre open market analysis के हिसाब से वो आप खुद भी चेक कर सकते हैं। कैसे चेक करेंगे उस पर मैं वीडियो बना चुका हूं, आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक पा सकते हैं। बाकी रही बात इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। जैसे मैंने आज इंस्टाग्राम पे एक शेयर सजेस्ट किया था जो एक अच्छा शेयर है, आप जाइए इसमें इंस्टाग्राम पे भी जाके चेक कर सकते हैं। आप देखते हैं प्रॉफिट्स के आज 550, 495, 602 चार ट्रेड्स हैं, चारों ट्रेड में इनको प्रॉफिट हुआ है। Bought all in 500 quantity but as market is moving both ways so small profits. Okay, कोई बात नहीं, इन्होंने साइडवेज मार्केट में भी निकाला है, इन्होंने किया है paper trade. Okay very good.
और thank you sir for your combo course, thank you very much sir. आप पेपर ट्रेड करते रहिए जब तक आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप ना हो जाए। ट्वेल्व फिफ्टी का एक अच्छा प्रॉफिट है, thank you sir, thank you very much. Fifteen twenty का एक प्रॉफिट है, thanks sir and combo course, okay very good, आपको अच्छा लगा। Four ninety eight, five eighty two का सर कोर्स से लेवल पे ट्रेड किया, ओके वेरी गुड। ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी का अच्छा प्रॉफिट है sir, thanks for your course and level, thank you very much sir. Twenty one forty five का एक अच्छा प्रॉफिट है, सेवेंटी सेवन हंड्रेड का अच्छा प्रॉफिट है, टू ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का एक प्रॉफिट है, इन्होंने बोला है, ये शायद इनका पुराना प्रॉफिट होगा। Thanks for the course, okay thank you very much sir. यहाँ पे फिफ्टीन थाउजेंड का एक अच्छा प्रॉफिट है, टेन थाउजेंड थ्री हंड्रेड फाइव का एक अच्छा प्रॉफिट है, एक लॉस वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का है। इनका स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा शायद, जहां तक अच्छी बात है, स्टॉप लॉस जरूर यूज करना चाहिए। इन्होंने भी पेपर ट्रेड किया। मैं हर बार कोर्स को करने के बाद आप या फिर कोर्स कहीं से भी सीख रहे हो, चीज़ों को सीखने के बाद पेपर ट्रेड जरूर करें। पेपर ट्रेड कैसे करते हैं उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, इसी के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा। ट्वेंटी टू हंड्रेड सिक्सटी फाइव का एक अच्छा प्रॉफिट है, good morning profit, love you sir, God bless, thank you very much sir. One sixty six का एक अच्छा प्रॉफिट है, जिसमें एक वन फिफ्टी फाइव का लॉस है, थ्री ट्वेंटी वन का प्रॉफिट, ओवरऑल वन सिक्सटी सिक्स का प्रॉफिट है। बिग सपोर्ट सर आपका, thanks, thank you very much sir. <coughs> Thirteen eighteen का एक अच्छा प्रॉफिट है, फाइव ट्वेंटी का एक प्रॉफिट है, trade after five days in single lot with help of EMA, okay very good. <coughs> Nine hundred ten का एक अच्छा प्रॉफिट है, thank you sir. Sir profit छोटा है पर लर्निंग बड़ी है, यही मेन चीज है, नॉलेज लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Combo course is very helpful for earning money day by day, keep learning and keep earning, very good. Six seven sixty nine, eight ninety seven के दो प्रॉफिट है after course, first profit sir, thank you for your course, thank you very much sir. बस आपकी वजह से, and thanks a lot, real money नहीं बट जैसा सोचा था मार्केट वैसा ही गया, okay very good. Learning in बढ़ रही है, इन्होंने नॉलेज लिया है, अच्छी तरीके से सीख रहे हैं। फाइव फिफ्टी टू का एक प्रॉफिट है, सिक्स नाइन्टी का एक प्रॉफिट, अच्छा ओके फाइव फिफ्टी टू का एक प्रॉफिट है, morning profit, okay very good. Twenty two fifty five का एक अच्छा प्रॉफिट है सर जी। हाँ आप हम नए ट्रेडर्स के लिए भगवान हैं सर, ऐसा नहीं, आप नॉलेज लीजिए, नॉलेज सीखिए, आपके नॉलेज का सब कमाल है। ये अच्छी बात है कि आपने टिप के ऊपर नॉलेज को प्रेफर किया, वो सबसे बेस्ट पार्ट है। ट्वेल्व फिफ्टी का एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे, फाइव थर्टी टू, टू ट्वेंटी eight, twelve sixty का एक अच्छा प्रॉफिट, टू फिफ्टी का एक लॉस है। Thanks sir, आपका कोर्स लेने के बाद मेरा पहला प्रॉफिट है। मैंने कोर्स वन मंथ पहले लिया था लेकिन अच्छी तरह सीखा नहीं और बिना प्रैक्टिस के मार्केट में ट्रेडिंग चालू किया तो बहुत लॉस हुआ। अब मैंने बहुत बार प्रैक्टिस किया और रिजल्ट मिल गया sir, thank you so much. बिल्कुल प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सिक्सटीन हंड्रेड एटीन का एक अच्छा प्रॉफिट है, boom boom R S I work for me. Sixteen thousand का एक अच्छा प्रॉफिट है, twelve hundred one twenty two hundred sixty five का एक अच्छा प्रॉफिट है। New profit sir, last ten days से प्रॉफिट में ही हूँ, कोई लॉस नहीं है, that's good, really very nice.
Fifteen thousand three hundred sixteen का एक अच्छा प्रॉफिट है। पेपर ट्रेडिंग का है, ये पेपर ट्रेड कर रहे हैं। आपके लेवल्स का कमाल है। Thank you sir combo course बनाने के लिए, thank you very much sir. Three thousand का अच्छा प्रॉफिट है, इलेवन थाउजेंड का अच्छा प्रॉफिट है। Thanks a lot Guruji, market में मैं झुकेगा नहीं सर। <laughs> Okay very good. Two thousand, one thousand, five hundred, four hundred five. तो इस तरीके के प्रॉफिट्स के स्क्रीनशॉट्स आते रहते हैं, मेरे पास अभी भी आ रहे हैं। आप चलते हैं सीधे कोर्स पे, देखते हैं कैसे आप कोर्स ले सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे स्टडी कर सकते हैं। तो कोर्स आपको मिलेगा हमारी वेबसाइट पे options for tomorrow dot com. इसके अलावा कहीं भी कोर्स नहीं मिलेगा। इस चीज़ का खास ध्यान रखें कि किसी भी फ्रॉड से बचें। आपका पैसा बहुत कीमती है, आपका हार्ड अर्न मनी है, ऐसे ही किसी भी फ्रॉड में फंसे नहीं। और कोर्स अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, चीज़ों को अच्छे से सीखना चाहते हैं Options Trading के लिए, खासकर NIFTY और bank nifty में, तो बिल्कुल बिगनिंग से पूरा कोर्स है और हिंदी में है, पूरा ट्वेल्व मॉड्यूल्स हैं। आप अच्छी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं और जब चाहें जितनी बार स्टडी कर सकते हैं, कोई भी इसकी लिमिट नहीं है। पूरा ऑलमोस्ट 2.5 आवर्स का लगभग पूरा कोर्स है। तो ये सारी चीज़ों सीखने के लिए आप सिंपल ज्वाइन कॉम्बो कोर्स पे क्लिक कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। जैसे आप ज्वाइन कॉम्बो कोर्स पे क्लिक करेंगे तो सिंपल आप पेमेंट के पेज पर पहुंच जाएंगे। आप अपनी ईमेल आईडी और फोन नंबर डाल के पेमेंट प्रोसीड कर सकते हैं। पेमेंट का आपको सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, यूपीआई आईडी से आप सीधे वेरीफाई करके और डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड किसी से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आपके पास कोर्स सेव करने का ऑप्शन आएगा, जिसमें 2.5 जीबी की जिप फाइल होगी जो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अपने मोबाइल में या आप लैपटॉप में स्पेस चेक कर लीजिएगा और उसे डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद उस फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे तो आपको सारे मॉड्यूल्स मिल जाएंगे। इसके बाद अगर कोई प्रॉब्लम होती है पेमेंट करने के बाद तो पेमेंट का स्क्रीनशॉट जरूर लीजिएगा। पेमेंट के बाद अगर कोई प्रॉब्लम होती है कोर्स डाउनलोड होने में तो सिंपल ये व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, इस पर आप मैसेज करेंगे, कॉल नहीं, सिर्फ मैसेज करिए। आप अपने पेमेंट का स्क्रीनशॉट और यहाँ पे जो आप अपनी ईमेल आईडी यूज़ करेंगे वो, तो मैं आपको डायरेक्ट लिंक दे दूंगा कोर्स को डाउनलोड करने के लिए। तो thank you very much guys, channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा जिससे कि आगे कोई भी वीडियो आए तो वो आपसे मिस ना हो। Thank you very much.